Hello students, SN professional classes से मैं hemant gupta आज आपके लिए लेके आया हूँ Management Accounting का नेक्स्ट पार्ट। इससे पहले भी हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं, वो सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और प्लेलिस्ट में आपको अन्य सब्जेक्ट के भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, चालू अनुपात है चिट्ठे की मदों पर आधारित, लाभानी खातों पर आधारित, दोनों पर आधारित या पूंजी पर आधारित। तो ध्यान रखेंगे चालू अनुपात स्टूडेंट्स चिट्ठे की मदों पर आधारित एक अनुपात है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में त्वरित संपत्ति नहीं है, यानी कि त्वरित का मतलब है कि क्विक एसेट नहीं है। निम्नलिखित में क्विक एसेट्स नहीं है, तो स्टूडेंट्स बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं कैश, डेटर्स, स्टॉक या बिल्स रिसीवेबल। तो ध्यान रखेंगे ये किससे संबंधित है, करंट रेशो से संबंधित है। करंट रेशो में हम यूज करते हैं current assets upon current liability और क्विक एसेट में शामिल करते हैं quick asset upon current liability. तो स्टूडेंट्स क्विक रेशो से संबंधित पॉइंट है, तो क्विक रेशो में किस से संबंधित है कि क्विक एसेट्स जो आपकी त्वरित संपत्ति क्विक एसेट्स में शामिल नहीं है। तो ध्यान रखेंगे क्विक एसेट्स में क्या चीज़ शामिल नहीं होती। क्विक एसेट हमारी किसके बराबर होती है, क्विक एसेट, और क्विक एसेट को हम लिक्विड एसेट के नाम से भी जानते हैं। तो ध्यान रखेंगे इसके अंदर करंट रेशो में से sorry current asset minus stock और प्रीपेड एक्सपेंसेस होता है, ये दो चीज़ें शामिल होती हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, स्टॉक दिया हुआ है, तो स्टॉक इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अम्ल परीक्षण एसिड टेस्ट रेशो का आदर्श अनुपात क्या है। तो ध्यान रखेंगे एसिड टेस्ट रेशो का जो स्टैंडर्ड आदर्श अनुपात है वो एक अनुपात एक होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। और ध्यान रखेंगे स्टूडेंट करंट रेशो का आदर्श अनुपात, चालू अनुपात का आदर्श माप क्या होता है, दो अनुपात एक होता है। जो चालू यानी कि करंट रेशो का आदर्श माप दो अनुपात एक और क्विक एसेट का या एसिड टेस्ट रेशो का जो आदर्श माप है वो एक अनुपात एक होता है। आंसर बी आ जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यशील पूंजी अनुपात क्या कहलाता है। त्वरित अनुपात, quick ratio, current ratio, acid test ratio या डेट इक्विटी रेशो। तो ध्यान रखेंगे कार्यशील पूंजी वर्किंग कैपिटल रेशो को किस नाम से जाना जाता है? करंट रेशो के नाम से जाना जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट है, या ऐसे पूछ सकता है कि चालू अनुपात को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो कार्यशील पूंजी अनुपात, वर्किंग कैपिटल रेशो के नाम से जाना जाता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से तैयार कर लेंगे आपके graduation as well as competitive exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में तरल दायित्व है, तरल दायित्व में शामिल होंगे कौन कौन सी चीज़ें शामिल होंगी, तो ध्यान रखेंगे लिक्विड एसेट्स के, सॉरी लिक्विड लायबिलिटी के अंतर्गत, लिक्विड लायबिलिटी के अंतर्गत इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे या क्विक लायबिलिटी को कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो करंट लायबिलिटी में ध्यान रखेंगे, करंट लायबिलिटी में माइनस करते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओडी और माइनस करते हैं बेटा कैश क्रेडिट। कैश क्रेडिट क्या कह रहे हैं कि क्विक लायबिलिटी या लिक्विड लायबिलिटीज के अंदर क्या इसकी गणना कैसे की जाती है कि करंट लायबिलिटी में से बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट को माइनस करके जो संपत्ति प्राप्त होती है उनको क्विक लायबिलिटी या तरल दायित्व कहते हैं। अतः इसके अंतर्गत क्वेश्चन नंबर 29 में आपका आंसर हो जाएगा लेनदार और अन्य राशियाँ, अन्य अदत्त राशियाँ, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है त्वरित अनुपात क्विक रेशो 1.8 हो तो चालू दायित्व कितने होंगे यदि चालू संपत्तियां नब्बे हजार रुपये हैं। क्या कह रहा है कि चालू दायित्व पूछे हैं यदि चालू संपत्तियों की वैल्यू दी हुई है और लिक्विड रेशो की वैल्यू दी हुई है। तो स्टूडेंट सबसे पहले फॉर्मूला क्या लगेगा, लिक्विड रेशो या क्विक रेशो बराबर हो जाएगा आपका quick assets upon current liability. यहाँ पे क्वेश्चन के अंतर्गत किसी भी तरीके से स्टॉक की वैल्यू नहीं निकाल सकते, ना ही आपको प्रीपेड एक्सपेंस की वैल्यू दी है। अतः क्विक एसेट जो है वो किसके बराबर हो जाएगी, करंट एसेट्स के। और अब इसको सोल्व करेंगे क्वेश्चन को। तो यहाँ पे क्या क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है स्टूडेंट, करंट एसेट्स की वैल्यू दी हुई है आपको, लिक्विड रेशो दिया हुआ है और आपसे पूछा है करंट लायबिलिटी। इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का फॉर्मूला लगा के current liability equal to current, यहाँ पे आ जाएगा current assets upon liquid ratio, यानी कि नब्बे हज़ार रुपये आपकी संपत्ति दी हुई है, चालू संपत्ति है, इसको भाग कर दोगे 1.8 से, तो जो इसका रिजल्ट निकल के आएगा वो निकल के आएगा आपका पचास हज़ार रुपये। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा थर्टी नंबर क्वेश्चन का।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है त्वरित अनुपात यानी कि लिक्विड रेशो ज्ञात करते समय ध्यान में नहीं रखा जाता। लिक्विड रेशो की गणना करते हुए किसको ध्यान में नहीं रखा जाता? तो स्टूडेंट्स लिक्विड एसेट की गणना करते समय बैंक ओवरड्राफ्ट और स्टॉक की ध्यान में नहीं रखा जाता। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है पूर्ण तरल संपत्तियां, लिक्विड एसेट कौन सी है, फुल लिक्विड एसेट्स कौन सी हैं? ऑप्शन दिए गए हैं देनदार, बैंक शेष एवं देनदार, नकद, बैंक शेष और प्रतिभूतियां या स्टॉक। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, नकद, बैंक शेष और प्रतिभूतियां पूर्ण तरल संपत्तियां हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पूर्ण तरल अनुपात की आदर्श स्थिति क्या है? पूर्ण तरल अनुपात की आदर्श स्थिति क्या है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वन एक अनुपात point five, option number C इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ऋण समता अनुपात है, डेट इक्विटी रेशो का फॉर्मूला क्या होगा? ऑप्शन दिए गए हैं A B C D. Most important question है स्टूडेंट्स, इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, debt equity ratio का जो फॉर्मूला है ऋण क्षमता अनुपात का वो है डेट अपॉन इक्विटी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऋण समता अनुपात का नीचा होना किसका प्रतीक है? ऋण पूंजी ऋण पूंजी से अधिक है, संस्था लाभ कमा रही है, स्वामी ट्रेडिंग ऑन इक्विटी के लाभ से वंचित है, ट्रेड ऑन इक्विटी का लाभ मिल रहा है। तो ध्यान रखेंगे जब ऋण समता अनुपात नीचा है तो यह प्रदर्शित करता है स्वामी ट्रेडिंग ऑन इक्विटी के लाभ से वंचित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। स्टूडेंट्स वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इसी प्रकार के अपडेट आपको प्राप्त होते रहें। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ज़रूर शेयर करें ताकि आपके अन्य मित्र भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सकें। तो चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऋण समता अनुपात की आदर्श स्थिति क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे ऋण समता अनुपात की आदर्श स्थिति ऋण व समता बराबर होना होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामित्व अनुपात क्या प्रकट करता है? ओनर्स इक्विटी किसे प्रकार पर प्रस्तुत करती है? तो स्टूडेंट्स ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए संपत्तियों व दायित्वों का अनुपात क्या है, ऑप्शन बी संपत्तियों में स्वामियों के कोषों का विनियोजन कितना है, ऑप्शन सी संपत्तियां अंशधारियों के कोषों से कितनी अधिक है, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे स्वामित्व अनुपात जो प्रकट करता है वो ये प्रकट करता है कि संपत्तियों में स्वामियों के कोषों का विनियोजन कितना है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अब जानते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचा स्वामी अनुपात होने पर क्या निष्कर्ष निकलेगा? संपत्तियां कम है, स्वामी कोष कम है, संपत्तियों में स्वामियों का कोष कम लगा है या संपत्तियों में स्वामियों का कोष अधिक लगा है। तो ध्यान रखेंगे नीचा स्वामित्व अनुपात होने का निष्कर्ष निकलेगा कि संपत्तियों में स्वामियों का कोष कम लगा है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शोधन क्षमता अनुपात प्रकट करता है। शोधन क्षमता अनुपात क्या प्रकट करता है? ऑप्शन दिए गए हैं संपत्तियों और स्वामी कोषों का अनुपात, कुल संपत्तियों और कुल दायित्वों का अनुपात, स्थायी संपत्तियां और स्वामित्व स्वामी दायित्वों का अनुपात और दीर्घकालीन ऋण एवं पूंजी का अनुपात। तो ध्यान रखेंगे बेटा, शोधन क्षमता अनुपात प्रकट करता है कुल संपत्तियों और कुल दायित्वों का अनुपात। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि स्वामित्व अनुपात सत्तर परसेंट है तो शोधन क्षमता अनुपात कितना होगा? तो ध्यान रखेंगे यदि स्वामित्व अनुपात सेवेंटी परसेंट है तो उसका शोधन क्षमता अनुपात थर्टी परसेंट होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घकालीन कोष और स्थायी संपत्तियों का संबंध कहलाता है। स्वामित्व अनुपात, शोधन क्षमता अनुपात, स्थायी संपत्ति अनुपात या संपत्ति कोष अनुपात। स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन आपके लिए आज का होमवर्क वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye students and best of luck for your examination.